हेलो दोस्तों तो रोज मैं आपके लिए shortvideo लेकर आती हूँ। तो एक मिनट में ज़्यादा बातचीत नहीं हो पाती है तो मैंने सोचा चलिए एक आपके साथ थोड़ा सा लॉन्ग वीडियो शेयर करते हैं। तो नॉर्मल हाउसवाइफ की तरह मेरी भी दिन की स्टार्टिंग किचन से ही होती है और तबीयत भी आजकल ठीक नहीं चल रही है, पैर में प्रॉब्लम हो गई है, जिसकी वजह से मैं अपने काम को भी थोड़ा शॉर्टकट करती हूँ। तो अभी हम सभी लोग ब्रेकफास्ट कर चुके हैं और आज ब्रेकफास्ट में केवल ब्रेड सेकी थी, क्योंकि ज़्यादा देर खड़े रहने को मैं अवॉइड ही करती हूँ, इसलिए हल्का फुल्का जो भी बन जाता है उसको मैं जल्दी जल्दी बना लेती हूँ। तो आज लंच में मैं बना रही थी छोले चावल, जो कि मेरी बेटी को बहुत ज़्यादा पसंद है। और छोले की रेसिपी तो आपने कई बार मेरे वीडियोस में देखी होगी, मेरे घर अक्सर छोले बनते रहते हैं। तो आज मैं आपके साथ अपने पूरे दिन भर के खाने का रूटीन शेयर कर रही हूँ कि ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर में हमने क्या खाया। तो जब तक मेरे राइस बन के तैयार होते हैं तब तक मैंने यहाँ सैलेड भी कट कर लिया था और सैलेड की क्वांटिटी हम लोग थोड़ा ज़्यादा रखते हैं क्योंकि आज रोटी भी नहीं बनाई है और खाने में थोड़ा सैलेड हम लोग ज़्यादा ही खाते हैं। इतना हेल्दी खाते रहते हैं उसके बाद भी कोई ना कोई प्रॉब्लम लगी रहती है, कोई ना कोई बीमार घर में होता ही रहता है। तो यहाँ पर मेरे राइस भी बन के तैयार हो गए थे। ये मेरे छोले की सब्जी, तो इसकी रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर नहीं की है क्योंकि मैंने और भी बहुत सारे वीडियोज़ में हमेशा मैं छोले बनाती हूँ तो मैंने डाली हुई है। साथ में सैलेड था, मिर्च का अचार था और हाँ, चावल में घी डालना बिल्कुल नहीं भूलते हैं। आजकल मैं देख रही हूँ लोग घी अवॉइड कर रहे हैं, पर उसको अवॉइड नहीं करना चाहिए, घर का बना घी हमेशा खाते रहना चाहिए। उसके बाद रात के डिनर के लिए मैं आज बना रही थी पालक के चीले, जिसका shortvideo भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है। तो यहाँ पालक को मैंने अच्छी तरीके से धो लिया है और इसके बाद मैं इसको चॉपर में कट कर लूँगी, अच्छी तरीके से चॉप कर लूँगी। वैसे बच्चे आजकल पालक वगैरह ये सारी चीज़ें नहीं खाते हैं, पर बच्चों को ये सारी चीज़ें हमें खिलाना पड़ता है, तो किसी ना किसी रूप में मैं उसको खिलाती रहती हूँ अपनी बेटी को। और उसको मेथी पसंद है, हरी सब्जियों में केवल उसको मेथी पसंद है, तो मैं बस उसको बस यही बोल के खिलाती हूँ कि ये मेथी है। तो यहाँ पर मैंने एक बाउल में पालक ले ली है, जो भी मैंने उसको क्रश किया है। साथ में ले लिया था बेसन, तो बेसन आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से जैसी आपने पालक ली है उसी के हिसाब से लें। और इसमें साथ में मैंने सॉल्ट डाल दिया है, हींग डाल दी है, जीरा और साथ में अजवाइन, ये डालना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। और इसमें साथ में मैंने थोड़ी सी हल्दी डाल दी है और इसको अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। अभी मैंने इसमें पानी नहीं डाला है बिल्कुल भी और अब इसमें मैंने डाल दिया है अनियन, प्याज। तो अगर आप चाहें तो इसमें और भी सब्जियां वगैरह डाल सकते हैं, पर बच्चे को खिलाना है तो बच्चे ज़्यादा सब्जियां दिखेंगी ना तो वो फिर उसको खाएंगे नहीं, इसलिए मैंने बहुत ज़्यादा कुछ भी नहीं डाला था, केवल पालक, बेसन और प्याज डाला है। तो पहले इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे क्योंकि इन सब्जियों में से भी थोड़ा सा जूस निकलता है, पानी निकलता है, जिसकी वजह से वो अपने आप ही गीला गीला सा हो जाता है। उसके बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और इसका हमें एक अच्छा सा बैटर बनाना है। तो पहले मैंने थोड़ा पानी ऐड किया था, उसके बाद हम देखेंगे इसको अच्छे से मिक्स करेंगे कि अब हमें अगर ज़रूरत लगेगी तो हम इसमें पानी भी थोड़ा थोड़ा करके ऐड करते रहेंगे, जिससे कि एक बैटर जो चीले का बैटर होता है उस तरीके से बन जाए। और देखिए इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके से थी जैसे कि हमारी चीले की रहती है।
तब आप इसको किसी भी नॉर्मल तवे पर बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर अपना तवा रखा है और इसके ऊपर थोड़ी सी ग्रीसिंग कर ली है। थोड़ा सा मैंने घी लगाया है, घी बटर आप किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और मैं जब भी निवी के लिए कुछ भी बनाती हूँ ना, क्योंकि उसकी एक आदत है वो एक ही खाती है, जैसे रोटी खाएगी तो एक खाएगी, पूड़ी खाएगी तो एक खाएगी, इसलिए मैं उसके लिए जो भी कुछ बनाती हूँ ना वो थोड़ा बड़े साइज़ का बनाती हूँ। तो यहाँ पर देखिए चीले को मैंने ढककर थोड़ा सा पकाया और उसके बाद ऊपर से भी इसमें घी लगा दिया था और ऊपर से मैंने इसमें पनीर को क्रश करके डाल दिया था इस तरीके से। और उसको पनीर भी बिल्कुल पसंद नहीं है, इसलिए मैंने उसको बोल दिया था कि ये पनीर नहीं चीज़ है। तो अगर हमें बच्चों को कुछ हेल्दी खिलाना होता है तो थोड़ा बहुत झूठ तो बोलना ही पड़ता है। तो इस तरीके से हम चीले को दोनों तरफ से सेक लेंगे अच्छे से और बच्चों को आप दे रहे हैं तो आप इसमें अच्छे से बटर वगैरह भी लगा सकते हैं। और अगर आपको खाना है और आप बिल्कुल भी घी तेल नहीं लगाना चाहते हैं तो इसको बिना घी तेल लगाए ही आप सेक सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मेरा चीला बनके रेडी हो गया है। तो ये एकदम बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना था, एकदम देखिए बिल्कुल पराठे की तरह बना है और बहुत आसानी से ये बन भी जाता है और बच्चों को आप सॉस के साथ दे सकते हैं इसको और बहुत ही अच्छे से बच्चे खाएंगे। तो मेरी बेटी ने तो खैर कभी पालक नहीं खाई थी, तो आज ये मेरा पहला ट्राई था उसको पालक खिलाने का। तो उसको तो यही पता था कि ये मेथी के पराठे हैं जिसको वो सॉस से खा रही है। तो मेरा ये पहला ट्राई बहुत ही अच्छा रहा। आप भी इस तरीके से अपने बच्चों को खिला सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको मेरे वीडियोस देखना पसंद है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इस तरीके के वीडियोस मैं आप लोगों के लिए और भी लाती रहूंगी। तो चलिए आप लोगों से फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए bye bye and take care.